हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम विशाल है and welcome to our channel Crypto with Vishal. तो गाइस आज के वीडियो में बात करेंगे बिटकॉइन के बारे में, फिफ्टी थाउजेंड का जो पोर्टफोलियो है और कुछ मैंने कमेंट्स देखे बाई और सेल को लेके यार कि क्या करें बाई सेल को लेके, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो गाइस पहली चीज़, टेलीग्राम पे अगर आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ से जो भी मुझे अपडेट्स आपको सबसे पहले देने हैं वो आपको मिल सके। तो डिले हो गए आज हम लोग वीडियो में, पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे हो कि वीडियो जो था वो सुबह सुबह आ जाता था, पर आज कुछ ज़्यादा मॉर्निंग में जब मैं उठा कुछ ज़्यादा ऐसा कुछ लगा नहीं कि जो अनएक्सपेक्टेड हो। ऐसा नहीं था कि हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्टेड था, पर पता था कि यार इतना ज़्यादा संडे का दिन है तो कुछ बहुत ज़्यादा कहानी यहाँ पे होने वाली फ़िलहाल नहीं है, पर नेक्स्ट वीक में देखेंगे जब वीक हमारा स्टार्ट होगा। सबसे पहला सरप्राइज मिला फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है ग्यारह पे पहुंचा। इस समय जो माहौल चल रहा है ये बहुत नीचे होना चाहिए था, पर बहुत अच्छी चीज़ है कि ये ग्यारह पे ही अभी तक हम लोग अंडर टेन मैंने एक्सपेक्ट किया था पर्सनली, अगर आपको बताऊं, ऑनेस्टली बता रहा हूं, मैंने सिक्स सेवन के नियर अबाउट एक्सपेक्ट किया था कि ये हमारा पहुंचेगा, पर एक्सट्रीम फियर तो है ही इलेवन में हम लोग। और अगर ओवरऑल बात करें फोर पॉइंट टेन परसेंट का मार्केट जो है यहाँ पे डाउन चल रहा है। और बिटकॉइन के बारे में बात करें तो बिटकॉइन चल रहा है thirty five thousand one hundred की रेंज के बीच में। बहुत सारे लोग बोलेंगे यार बेवकूफ़ आ गया फिर से, क्या चार्ट वार्ट बता रहे हो, चार्ट से कुछ नहीं होता, पर भाई होता है, मानना ना मानना आपके ऊपर है। तो क्या है, अगर आप देखें तो एक हम यहाँ पे ट्रायंगल है, बेसिकली ट्रायंगल ट्रेंड लाइन है बेसिकली, इसके बीच में हम लोग अटके हुए हैं। तो अब क्या देखना है हमें, <clears throat> क्योंकि अभी ज़्यादा लाइंस है नहीं, क्योंकि इस जगह पे हम लोग अटके बहुत कम है। तो अगर आप देखेंगे तो हम लोग यहाँ गए, फिर हम लोग यहाँ आए, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ आए, फिर या तो जप या फिर जप। ऊपर बहुत सारे रेजिस्टेंस बन गए हैं, बेतहाशा रेजिस्टेंस बन गए हुए हैं। अगर मैं इधर जाऊं ना तो आप देखोगे रेजिस्टेंस की लाइन लगी पड़ी है। अब तो थर्टी सेवन थाउजेंड पे भी एक बन गया हुआ है, छत्तीस पे भी एक है। तो बहुत सारे हैं जो इसको ब्रेक करना है, करेगा ब्रेक, वॉल्यूम आएगा उस टाइम पे ब्रेक करेगा, पर वॉल्यूम है नहीं अगर आप ये नीचे की तरफ देखो तो। तो अभी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये किस तरफ यहाँ से मूव करेगा, जब अभी आज के दिन की एक दो कैंडल जो है क्लोज होंगी नेक्स्ट वीक, यानी कि तो एक चीज़ हो गई है, हमने पहले बात करी थी कि ये वीक बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमें बताएगा कि मार्केट पंप होने वाला है कि डंप होने वाला है, वो इसने बता दिया। अब नेक्स्ट वीक में कुछ काफ़ी सारे अनाउंसमेंट है, क्योंकि यूएस की तरफ से बहुत सारी ख़राब चीज़ें, इन्फ्लेशन की बात आ रही है, जॉब्स को लेके बात आ रही है, ओमिक्रॉन की कहानी आ रही है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो वहाँ से नेगेटिव है चीज़ें की सारी की सारी। तो अब जो वहाँ पे न्यूज़ आएगी लेके, उसमें फट की तरफ से या इधर उधर से क्या आएगा गेम, वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वो डिसाइड करेगा कि हमें ये कितना डिप देखने को मिलेगा, क्या तीस हज़ार पे हम जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं, वो नेक्स्ट वीक आपको बता देगा। अगर नेक्स्ट वीक पे हम थोड़ा संभल जाते हैं जिस हिसाब से अभी चल रहा है गेम, तो थोड़ा सा यहाँ पे स्टेबल हो सकता है। अब बात आती है क्या करें, बाय करें, सेल करें, निकाल दे, कुछ का बोलना है सब निकाल दो। और अभी तो बहुत डिप आएगी, बीस हज़ार भी आएगा, पता नहीं कौन से एंगल से बीस हज़ार आएगा, मुझे नहीं पता।
ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो दो चार कॉइन को छोड़ के जो है हम लोग लाल में ही निशान में है, पर थोड़ा लाल कम हुआ है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो मार्केट है वो डाउन कम हुआ है, मार्केट ऑलरेडी इतना डाउन है कि उसमें बहुत ज़्यादा डाउन नहीं हुआ है, इस वजह से हमें जो है ये यहाँ पे कम दिखा रहा है। तो सारे कॉइन रियलिटी बताऊं डिस्काउंट ऑफर पे चल रहे हैं यहाँ पे। तो क्या बाय कर लें इन्हें यहाँ पे? देखिए बाय करने पे जो मैंने कल आपको सिनेरियो बताया था ना, फिलहाल अभी भी वही सिनेरियो है यहाँ पे। थोड़ा सा अगर ऑब्जर्व करके इस समय करेंगे ना तो बहुत अच्छा है, क्योंकि डिप है नीचे। लेकिन दूसरी तरफ एक और चीज़ भी है कि कितना डिप जाएगा अब यहाँ से। 35 पे तो ऑलरेडी चल रहा है, 34 को टच करके आ चुका है, अब कितना नीचे जाएगा? 30 चला जाएगा, उससे नीचे क्या चला जाएगा? 28 चला जाएगा, 29 पे मजबूत रेजिस्टेंस है, उनतीस सात सौ कुछ 500 पे, तो उससे नीचे कितना जाएगा ये? वहाँ से रिकवरी तो मारेगा मारेगा, ये पक्का है। उससे नीचे अगर चला जाए तो भी मैं बोल रहा हूँ मैं, तब तो फिर पूरे के पूरे बिटकॉइन खरीदो अगर उस लेवल से नीचे जाता है तो। आज नहीं तो कल जो है हो ही जाएगी कहानी। तो दो सिनेरियो है यहाँ पे। तो अभी आज कुछ मेरा प्लान है थोड़ा बाइंग करने का हमारे पोर्टफोलियो पे भी, उस पे भी हम लोग अभी आते हैं। तो बिटकॉइन के बारे में थोड़ा सा हम लोगों को क्या देखना है, ये लाइन जो है ये मैं अभी टेलीग्राम पे जस्ट अभी वीडियो कंप्लीट करते ही एक बार डाल दूंगा। ये लाइन क्या बेसिकली मैं लेवल डाल दूंगा, थोड़े से इसको जो है ध्यान से आप यहाँ पे देखिएगा। अब एक और अपडेट है यहाँ पे, एक बिटकॉइन बिलियनियर है, इन्होंने पहले भी बोला था कि यार अड़तीस हज़ार का जो है बिटकॉइन जाएगा, फिलहाल तो नीचे है। तो अब इनका क्या बोलना है कि यार क्रिप्टो को फिलहाल ऊपर करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि स्टॉक मार्केट जो है वो नीचे, और ये रियलिटी है, ये बहुत बड़ी रियलिटी है इस समय कि जब तक स्टॉक मार्केट में कुछ हमें बड़ा अपडेट यहाँ पे नहीं दिखाई देगा तब तक ये हमारा क्रिप्टो भी है इसी तरीके से नीचे फिलहाल जाएगा, क्योंकि ओवरऑल मार्केट का सेंटिमेंट बहुत नेगेटिव है। चाहे स्टॉक की बात करें, चाहे कोई और न्यूज़ की बात करें, और ऊपर से ना वो क्या होता है तड़का लगाने के लिए ओमिक्रॉन आ गया हुआ है। तो ओवरऑल पूरे पूरे मार्केट जो है इस समय डाउन पड़े। अगर आप कहीं भी इस समय कोई वेबसाइट खोल लीजिए, कोई मार्केट खोल लीजिए, बैंड बजा पड़ा है सारा का सारा। तो ऑब्वियस सी बात है क्रिप्टो ने भी नीचे वहां पे जाना ही है। पर यहाँ पे एक चीज़ आपको बताऊं कि थोड़ा अच्छा भी है, अगर आप देखेंगे ना एक लेवल पे हम लोग अभी आ गए हुए हैं, साइड बेस मूवमेंट है, ये देख रहे हैं, ये एक ये एरिया है आपका ये वाला। अगर मैं आपको ड्रॉ करूं तो फिलहाल ये अच्छा है कि हम लोग ये वाला जो एरिया है ना, ये, ये यही वाला है, 35 पे ही हम लोग अभी भी हैं। तो हम लोग ये जो एरिया है ना यहाँ पे अटके पड़े हैं, ये बहुत बढ़िया चीज़ है। ज़्यादा नीचे नहीं जा रहे हैं हम लोग, ज़्यादा ऊपर भी कहीं नहीं जा रहे हैं। ये सेम चीज़ मैंने आपको तब बोली थी जब बिटकॉइन यहाँ पे 42 के नियर अबाउट चल रहा था। मैंने आपको ये बोला था बहुत बढ़िया है, लोग बोल रहे थे नेगेटिव है, मैं बोल रहा था बहुत बढ़िया मार्केट नीचे नहीं जा रहा है, अटका ना एक जगह तो चांस है वहाँ से कुछ होने के, मूवमेंट होगा वहाँ पे। सेम चीज़ें फिलहाल यहाँ पे। तो बाइंग करनी है नहीं करनी है, थोड़ा बहुत अमाउंट अगर लगाना है तो लगा सकते हो, पर मोटे लेवल पे लगाना चाहते हो, बड़े लेवल पे, तो फिलहाल थोड़ा सा वेट करो।
प्रॉफिट कम निकालोगे कोई बात नहीं, पर अगर नुकसान होगा ना तो मजबूत नुकसान होगा, यहाँ पे फिर से नीचे की तरफ जाएगा। अब वो इस पर भी डिपेंड करेगा कि कितना कितना नीचे जाएगा। अब यहाँ पे आप ये बोल सकते हो, मैं दोनों चीज़ें बोल रहा हूँ, मार्केट फिलहाल ऐसी चल रहा है, यहाँ पे थोड़ी बहुत बाइंग है। अब इस पर भी एक चीज़ बताता हूँ, मैंने कल एक चीज़ करी पर वो हुआ नहीं, तो मैंने टेलीग्राम पे भी ये चीज़ डाली थी रात को जब मैं सोने लगा था सारी चीज़ें देख के, तो मैंने कहा यार एक कॉल दो लेते हैं तीन के लिए, और यही तीनों पे मैं आपको बोल रहा हूँ कॉल लेना है मेरे को, बीटीसी, इथीरियम, सोलाना। मैंने क्या सोचा, बिटकॉइन पे तीस हज़ार डॉलर पे कॉल लगा देता हूँ, इथीरियम पे अट्ठारह सौ डॉलर पे लगा देता हूँ, सोलाना पे साठ डॉलर पे लगा देता हूँ। मुझे पता है ये प्राइस भी आप लोग अगर रेगुलर वीडियो देखते हैं, मैंने आप लोगों को हॉबी पे बोला था कि यार मैं हॉबी पे ये कॉल लगा के छोड़ दूँ, और ये कई दिन पुरानी बात है जब वो डेथ क्रॉस की कहानी हो रही थी, और अब हम लोग उसी रीज़न की तरफ भी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। मैंने क्या सोचा, रात को अगर मान लो कुछ इनकेस हुआ, आसार कम थे पर अगर कुछ हुआ और हिट हो गया मेरा कॉल तो मेरा तो मजे आ जाएंगे। इससे तो अब अट्ठारह सौ से नीचे कितना जाएगा इथीरियम, चला जाएगा, फिर ले लेंगे अगर कुछ हो गया। और सोलाना साठ डॉलर पे तो मतलब क्या बोलूँ, डिस्काउंटेड भी छोड़ दो, पूरा फ्री में मिल रहा है, मतलब ये हाल में है यहाँ पे। कुछ और कॉइन्स भी मैंने जब थोड़े ऑब्जर्व करे, अभी हम लोग करेंगे। ICP बहुत बढ़िया प्राइस पे है इस समय, ICP का प्राइस बिल्कुल बीस डॉलर के करीब चल रहा है, तो मतलब बीस डॉलर का मतलब वही चौदह पंद्रह सौ के करीब मेरे ख्याल से है यहाँ पे। एक बार देख, देख लेते हैं ICP, वो भी बहुत बढ़िया प्राइस पे है इस समय, और मतलब पंप का ना एरिया जो है वो बहुत बड़ा हुआ है यहाँ पे। तो ICP इसको चेंज करके आईएनआर कर देते हैं। मैंने एक्चुअली में कुछ डेटा निकालने के लिए जो इसका प्राइस है उसको यूएसडीटी में कन्वर्ट कर दिया था, तो हाँ वही आप बीस डॉलर के बाद में चौदह सौ के करीब यहाँ पे इसका जो प्राइस होगा। तो ये भी जो है बढ़िया प्राइस में है, क्योंकि यहाँ से ना अगर ये कुछ भी पंप होता है तो आपको प्रॉफिट जो है पंद्रह सौ के करीब है वो यहाँ पे दे सकता है। तो इस तरीके के कॉइन जो है लिस्ट अपनी बना के रखिए, इस भरोसे में मत रहिए कि यार मैं आऊँगा मैं आपको बताऊंगा या कोई भी आपको आएगा वो बताएगा। और ये ट्रेंड लाइन जो है हमारी यहाँ पे टेस्ट हो रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर ये ट्रेंड लाइन से निकलता है बाहर एक बढ़िया वॉल्यूम के साथ यहाँ पे, तो हमें कुछ दिख सकता है, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम जो था वो हमारे पास नहीं था। तो अब एक लगे हाथ बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे पोर्टफोलियो की। रियलिटी में बताऊं तो ये मत देखिएगा, क्योंकि ये इस अमाउंट के बेस पे आपको इस अमाउंट के बेस पे दिखा रहा है। तो ओवरऑल अगर मैं देखूं यहाँ पे, एक बार इसे रीलोड कर लेते हैं पेज को, तो ओवरऑल अगर मैं देखूं तो इसको मैं ऐड कर देता हूं जो मेरा रिमेनिंग अमाउंट है, तो मैं इसको ऐड कर देता हूं इसके साथ, मतलब इतना मेरा जो पोर्टफोलियो है उसकी वैल्यू है। इकतालीस इकतालीस हजार दो सौ पचहत्तर की मेरे पोर्टफोलियो की वैल्यू है, पचास हजार हमने लगाया था, तकरीबन तकरीबन अट्ठारह उन्नीस परसेंट का पोर्टफोलियो डाउन है, जो फिलहाल के हालात में देखो तो बहुत डाउन है।
ICP का एक कॉल भी हमने वो टाइम पे लिया था और ICP एक थोड़ा सा गड़बड़ हो गई कॉल, क्योंकि वो टाइम पे लगा कि होगा। फिलहाल सबसे ज़्यादा जो नुकसान में है वो तीन कॉइन कौन से हमारे, तीन क्या सारे कॉइन उसी रेंज में। एवलांची ने दिया है सबसे ज़्यादा छियालीस परसेंट का लॉस, छियालीस परसेंट, फोर्टी सिक्स परसेंट। पोल्का डॉट ने दिया है इकतालीस परसेंट का लॉस, सोलाना ने दिया है चालीस परसेंट का, ICP अगेन चालीस परसेंट का, वी चेन चालीस ही बोल सकते हो, बीएनबी सत्ताईस परसेंट, लूना पंप हुआ है थोड़ा सा छब्बीस परसेंट, कार्डानो बीस परसेंट और एटम बीस परसेंट। कुछ लोग बोल रहे थे इसी चीज के ऊपर कि यार इसको क्यों बचा के रखा है, कब यूज करोगे, अब यूज करेंगे। अब आप सोचो कि अब इसको लगाने का मजा आएगा, क्योंकि हम लोगों ने इतना इकतीस हजार की हमारी वैल्यू का जो वैल्यू है वो इतनी बची है, पर अब हमारे पास ये बचा हुआ है, इसको सही टाइम पे यूटिलाइज करेंगे। अभी एक बार देखते हैं किस तरीके से हम लोग क्या ले सकते हैं। अगर मुझे लगा आज के दिन कॉल लेना है, क्योंकि जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ थोड़ा सा ट्रिकी है यहाँ पे, तो एक बार हम लोग देखेंगे उस तरीके से यहाँ पे अगर सही तरीके से चीज़ें चल रही हैं तो डेफिनेटली एक कॉल लेंगे, पर थोड़ा स्टेबल होने का वेट करेंगे। नहीं तो मेरे को अगर कोई कॉल लेनी होगी मैं ले लूंगा, पर अगर ये एक पोर्टफोलियो जो आप लोग फॉलो, आप लोग फॉलो कर रहे हैं उसमें मैं नुकसान नहीं चाहता किसी का। मेरे को नुकसान होगा भी तो मैं पता है छः महीने में रिकवर कर लूंगा, पर यहाँ नुकसान होगा तो थोड़ा सा इसे थोड़ा सा ज़्यादा केयरफुल तरीके से मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, ज़्यादा रिस्क जो है फिलहाल यहाँ पे नहीं ले रहा हूँ। तो ये थे गाइस फिलहाल अपडेट्स जो चल रहे हैं हमारे क्रिप्टो मार्केट के अंदर। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर दिन में मुझे जब भी लगेगा एक कॉल लेनी है, ट्रेड लेनी है, किस पे लेनी है, मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। और अगर ज़्यादा कुछ लगा कुछ हमें डिस्कस करना है तो एक वीडियो हम ले आएंगे। अदरवाइज मुझे नहीं लगता कुछ बहुत बड़ा मूवमेंट दिखेगा, इसी साइडवेज बेस पे चलता रहेगा। कुछ वेल ने अगर गेम कर दी आज तो अलग है, क्योंकि संडे का दिन है, सारी की सारी चीज़ें बंद होंगी इस समय। Thank you friends.